हालो एवर्वन देखें कलापन ने पॉलेट ही टेक्नोमेट्री शुरू की थी ठीक है आप कलापन ने जो फॉर्मॉले लगाये थे उनका एप्लिकेशन भी अपने सीख लिया था अब आगे की फॉर्मॉले पर वो सीखना है स्टेप बाइस्टेप तोन फॉर्मॉलों पे ठीक है योग पर में कहलाते हैं यह ना क्या होगा साइन एंटू कॉस बी ठीक है साइन एंटू कॉस ब्लस कॉस एंटू साइन एंटू साइन भी ठीक है है ना इसी परकार से आपका होता है कॉस ए प्लस बी बराबर कॉस एंटू कॉस बी ठीक है कॉस एंटू कॉस बी माइनस साइन एंटू साइन बी यह दोनों पालाग अलाग एंगल है उदी के इसमें यह होता है इसी प्रकार से 10 A प्लस B बराबर है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है 10 A प्लस 10 B 1-10 A x 10 B यह फॉर्मूले होते हैं आपकी किसके योग प्रतिलोम कहलाते हैं यह सिर्फ अब भॉर्मूले देखने है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक होता है a एक बार आएगा cos के साथ b ठीक है, plus फिर आएगा cos a और फिर sin b तो ये तो आसानी से याद हुआ है एक बार sin का, एक बार cos का इसी प्रिकार से याद करना है cos a plus b में क्या होगा एक बार फुरे cos cos के फर्वाएंगे एक बार sin sin के टर्माएंगे ठीक है, तो cos a cos b माइनस sin a sin b ठीक है, तो ये ऐसे आप उनको याद करने हैं, 10 का तो बहुत सेंपल रहता है, 10 a plus 10 b, 1 minus 10 a into 10 b, ठीक है तो ये आपको फर्मुले याद होने चाहिए ठीक है, अब माइनस के देख लेते हैं ठीक है, माइनस के sin a minus b बराबर, ठीक है sin a minus b बराबर, अब इसमें कैसा रहेगा, देखे sin a cos b minus ठीक है, cos a sin b cos a sin b इसमें कुछ difference देख रहा है minus में यहाँ minus आजाएगा और plus में यहाँ plus आजाएगा ठीक है, तो sin a minus b क्या difference है यह difference रहता है अब इसी प्रिकार से cos a plus b बराबर, इस और इसमें a plus b का उपर लिख दिया है, अपर ने a minus b का लेकर आएगा है, वह उनको है न, cos a cos b plus sin a sin b cos a cos b plus sin a sin b इसे प्रिकार tan a minus b का लगाएंगे यदि अपन तो यह आएगा tan a minus tan b one plus tan a minus tan b ठीक है है न, तो यह सारे formula आपको यहां से दिख जाएंगे यहां पे है न, सारे formula दिख रहे हैं तो simple आपको यह formula आने चाहिए ठीक है, मैंने आपको समझाए किस परकार से आपको याद करना है। देखे तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि फॉर्मुले बहुत सारे हैं तो आपको धीरे धीरे फॉर्मुले याद रखना है और उनको कैसे अपलाई करना है वो आपको आना चाहिए तो यह आज की फॉर्मुले यह हैं अब आम इनी पे अपने सवाल सॉल्व करेंगे ठीक है आपको याद करने की जिरूद नहीं है आप इनकी सवाल बस दो तीन वार सवाल वी दिए आपको अपने आप पे बनने लगेंगे तो पहला क्वेश्चन लेते हैं अपन साइन 75 डिगरी अब जो अपने कल फॉर्मुले लगाए थे क्या उससे साइन 75 डिगरी सॉल्व हो पाएगा नहीं हो पाएगा इसको 90 माइनस कुछ करेंगे या 90 प्लस तो करी नहीं सकते 90 माइनस कुछ करेंगे तो 90 माइनस 15 होगा टो 90 माइनस 15 का अपने पास ब्लस साइन 75 को डिगरी अधाक्वक सब्क 15-45 इसको आप ऐसा लेख सकते हो ना पिल्कुल ये लग सकते अब फोर्मुल लगाज़ो इस पे साइन यह हो जाएगा ए यह हो जाएगा भी तो साइन 45 ड्लस sin 30 बराबर हो जाएगा sin 45 into cos 30 यसा ही होता था है नहींYes यह होता था plus में plus होता था टीक है तो यहांपे हो जाएगा cos 45 into sin 30 यह होता था के नहीं होता था formula यही होता था था नहींiem formula इसका यह formula लगेगा sin a plus b का formula लगेगा sin a into cos b plus cos a into sin एक formula लगेगा वोई formula लगाया है sin 45 की value अब आए आपका test 1 upon root 2 cos 30 के value root 3y2 plus cos 45 root 2 sin 1y2 यह value आपको याद होनी चाहिए कल जो table बनाईती न उसी की value है यह value आपको याद होगी तो आप यह value लख पाएंगे ठीक है अब यह इसका गुणा होगा तो यह हो जाएगा 2 दो का गुणा होगा तो 2 root 2 plus इसका 1y2 root 2 अब यह आपको भिन्न solve करना आना चाहिए अब इसका lcm लेंगे तो lcm क्या आएगा 2 root 2 इन दोनों का lcm लिया दोनों में common है तो 2 root 2 आजाएगा अब इसको solve कैसे कलते हैं तो इसका गुणा करेंगे ऊपर वाली जंक्या में तो इसको इस से भाग देंगे तो एक आएगा यह आपका इसको और आगे solve नहीं कर सकते तो इस परकार से sign 75 की वैलू आप निकाल सकते हो ठीक है है ना समझ में आया यह इतना चलो और अच्छी स्वाव करते है इसका जूसरा वाला पार्ट यदि साइन पचेतर आपके बनने लगा है तो यदि साइन पंदरा है साइन पंदरा तो इसको कैसे स्वालब करोगे साइन पंदरा को आप यह लिख सकते हो 45-30 लिख सकते हो है ना तो इसमें क्या फ़र्मला लग जाएगा साइल A-B का साईल A इंटू इंटू साइल A साईब इंटू साइल A यहीं फ़र्मला होता है फ़र्मला लगा दो कि आप A आपका यह है, B आपका यह है, तो sin 45 into cos 30 minus sin 30 into cos 45, यह है, value रग दो, 1 upon root 2, root 3 by 2 minus, 1 upon 2 into 1 upon root 2, फिर वोई value आ जाएगी, क्या आएगी, सिर्फ minus आएगा, चलो, और अच्छे सो solve कर देते हैं इसको, इसमें सिर्फ आप LCM लोग के यह आएगा, फिर यहां पर यह आएगा, यह आएगा, यह आएगा, सिर्फ इसमें plus आया था, इसमें minus आया, तो यह इस पकार से आप sign 50 की value, यह इस पकार के formula के applications हैं, कि किस पकार से ऐसी संख्या आए है, ठीक है, अब यह तो हो गए आपके simple simple question, अब थोड़ा सा tough question की तरफ चलते ही, ठीक है, जो जंदली पूछे जाते हैं, उनसे पहले कुछ सर्वसमीका हैं, वो मैं आपको बता दू, ठीक है, सबसे important सर्वसमीका होती है, sin square x, या फिर sin square theta plus cos square theta बरावर 1 होता है, अभी के लिए सर्व यह एक सर्वसमीका याद रखना हैं आपको, ठीक है, यह इसके बरावर 1 होता है, और इसको अपन ऐसे लग सकते हैं, sin square theta बरावर, इसको आप उस साइड ले जाओगी तो हो जागा 1 minus cos square theta, या फिर इसको ऐसे ल इसको इस पकार से लिख सकते हैं और यह एक सर्व समीका होती है, सर्व समीका है, जो आपको याद रखना है, इसको इस पकार से भी लिखा सकते हैं, आभी के लिए सर्व यह इसी का यूज करेंगे अपन, तो इसी का समझा रहा हूँ बस, बाकि जब दूसरी यूज करेंग तरहां है जो साइन और कॉट्स में होती है ठीक है वावन सबस्क्राइब और कोट मैं भी होती है लेकिन यह अभी अपन को स्रप अभी के लिए सिर्थ यह वस्याद रखना है बाकि जब आपन जैसे जाए अप्लिकेसा लगाएंगे तो अपन दूसरी सभी समीकाओं को याद क करेंगे अभी के लिए यही वाजियात करेंगे क्योंकि इसके बेश पे आपका सवाल बहुत बूठा जाता है और हर बार आखिर सलेवस में यह कुश्चन आता है ठीक है अब देखो कुश्चन है साइन अल्फा वरावर दिया है उनले थ्री वाइफ फूर ठीक है सॉली थ्री उनलवाइफ और कौस अल्फा वरावर कौस विटा विटा वरावर दिया है नाइन वाइफ फूर्टी वर्ट ठीक है ये दिगी है उन्हें संख्या का यह वैलू दिए है आपको उन्हें बोला है फाइंड ज्याद कीजिए साइन अल्फा माइनस वीटा है न alpha minus beta और cos alpha plus beta ठीक है यह सारे यह दोन्य चीज दी है आपको यह निकाल ली है तो आप कैसे नेकालेंगे अपन को देखें सबसे पहले लेते हैं अपन first sin alpha plus beta ठीक अपनको इसका formula पता है formula पता है न इसका ऩ्या होता है sin alpha cos beta plus sin beta into cos alpha अब तुम यहाँ पर देख पा रहे हो कि sin alpha की value दी गई है ठीक है? cos beta की value भी दी गई है लेकिन sin beta और cos alpha की value नहीं दी गई है तो यह value कैसे नकालेंगे बाद? अब देख थीक है? तो यह दोनों value दी गई है अब देखो तो यह अपन cd war direct value रखके आराम से निकालेंगे लिएकिन यह value नहीं दी गई है तो पहले अपन यह value निकाल ले तो पहले लिखेंगे अपन क्या? क्या निकालना है? पहले अपन निकालेंगे cos alpha प्लस पॉस स्क्वेर अलफा बरावर वन होता है, यहाद है, साइन स्क्वेर ठीटा प्लस पॉस स्क्वेर ठीटा एक्क्वल टू बन पहली सर्मसमी का जो मैंने बताई है आपको, तो यदि इसको आप लिखें, कैस्मकार से, इसको ले जाए यहाँ पर, यह हो जाएगा, पॉ जाएगा, और रूत है, तो यहाँ यह जाएगा, एका यह हल्का सा यह स्क्वेर रहा हूं, तुक राटर को आर पर आलफा it रूड one minus sine square की value कितनी है three by five sine alpha की value और square square ठीक है यहाँ पर काई की value रग दी sine की value तो cos alpha बरावर हो जाएगा one minus three का हो जाएगा nine का square five का हो जाएगा पच्चेस ठीक है तो cos alpha बरावर हो जाएगा ठीक है अब LC हम लेंगे इसका पच्चेस ठीक है और इसका गुणा हो जाएगा तीरिया गुणा इसमें 25 इसका इसमें बख हो जाएगा यह तो cos alpha बरावर हो जाएगा आपका 24 भाई 25 देख है न sorry यह 500 गुणा हो जाएगा इसका one में जाएगा तो nine हो जाएगा और या हो जाएगा sixteen सिद्रीम और इनका अंडरूर्ट हटांगे था यह कैसा यह हो जाएगा चार स्कुर के सक्वेर का कैसी की सिद्रे हम क्या डFr alkalGA sph तो इसको समझा दीता हूं मैं अपने एक सर्वसमी का थी अपने इसको साइड ले गए है ना कॉस अलफा बराबर इसका इसको हटाया तो इसके अंडरूट चालिया ठीक है फिर जब कॉस अलफा बराबर आया तो साइड लगा है तो इसके स्कोर चणा दिया ठीक है तो कोस अलफा की वैलूट यहां पर रखी तो फिर इसका स्कोर खोल दिया तो पांच का पच्चेस इसका इल्सीम लिया पच्चेस नीचे कुछ नहीं था तो यहां पर एक हो जाएगा पच्चेस का एक में भाग दो के तो इक आएगा एक का गोड़ा 9 में करूँ तो 9 आजाएगा इसमें से गड़िगा तो 16 16 25 पच्चेस में इसके यह 4 का होता है यह 5 का होता है तो इनके रूट रूट रडेगा तो 4 पटे 5 आजाएगा तीक है तो यह हो गई आपकी कौस अलफा की वैलू निकल के आगई तो इसी आप sin beta की value निकालेंगे, sin beta की value क्या से निकालेंगे, आपको पता है sin square beta plus cos square beta equal to 1 तो क्या हो जाएगा अब अपन को निकालना किसकी है, sin square beta की, तो sin square beta बरावर हो जाएगा 1 minus cos square beta इसका under root square root हटाएगे तो 1 minus cos square beta, same process ठीक है, तो sin beta बरावर हो जाएगा आपका 1 minus 9 by 41 का square, इसको solve करेंगे आप 1, ठीक है 1 minus 81 41 के square करेंगे आप solve ठीक है, तो कितना आएगा, 1681 फिर इसको solve करोगे आप, यह ना ठीक है, तो 1681 minus 81 upon 1681 तो यह हो जाएगा, इसमें से इसे इख़टाएगे 1600 बचेंगे, और यह बचाएगा 1691, यह बचेंगा, 1600 का होता है 40 का, और यह आपको पता है, कितने का है, 41 का ठीक है, square root अठाके, आपको आना थे, यह आपको बस calculator रहता है calculator से आप calculate कर सकते हैं, ठीक है, तो यह sin बीटा और cos बीटा की value निकलके आ गई, जब यह उसारी value आपकी निकलके आ गई, ठीक है, यह किसकी value थी, sin बीटा की, sin बीटा की value कितनी आई, 40 अपान 40, ठीक है, अब वो value आपको इहां पर रख देना है, sin बीटा की 3 by 5, cos बीटा की 9 by 41, प्लस इसकी कितनी थी, 4 by 5, इसकी, sorry, इसकी थी 40 by 41, इसकी थी 4 by 5, अब यह आप देख रहे हो, इसका यदि LCM लोगे आप, तो कितना आएगा, 41 by 5, इसका गुणा करोगे, थो थोला सा difficult हो जाएगा, यह सब टुकड़ों में लोगे, तो आसानी हो जाएगा, यह एदर है, यह एदर है, इसका common 9, प्लस इसका 40 इंटू 4, ठीक, दोनों का गुणा कर दो आपस में, 9, 27, प्लस, 4 चों को 16, ठीक है, 41 इंटू 5, इन दोनों को जोड़ दो, तो हो जाएगा, 7, 8, 1, और 41 इंटू 5, पांचों का 20, यह आपका answer हो जाएगा, तिक है, एजबर ओकर होगीगे, जाइन अलफा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, सोरी, हाँद, हाँद, जाइन अलफा प्लस बीटा निकाल लिया आपनने, कुछ भी निकालता है, तो जहांपे अपनको एक्शूली निकालना था क्या, साइन साइन अलफा माइनस वीटर निकालना सा है ना तो अपने साइन अलफा प्लस वीटर निकालना है अब साइन अलफा माइनस वीटर निकालना है तो यहाँ पर क्या जाएगा माइनस का साइन आ जाएगा माइनस का साइन आ जाएगा अब जब इस पर माइनस का साइन आएगा तो यह माइनस के 133 आजाएगा तो इस प्रकार से आप कुछ भी निकाल सकते हैं तो यह आपके हो जाएंगे यह application हो जाएंगे आपके किसके जो यह वाले फॉर्मुले होते हैं साइन अल्फा प्लस बीटा कोस अल्फा प्लस बीटा साइन अल्फा प्लस बीटा के यह आपके application हो जाएंगे ठीक है तो यह simple type की problem थी आपकी किनके इन यह वाले फॉर्मुलों के according ऊट यह सारे फॉर्मुले आप लगा लेंगे और इस प्रकार से है सारे फॉर्मुले कि आनसर और लेंगे यह वाला question आपका बहुत ब्यूचा जाता है यह value दे गई हो Esta का से आपको यह value value निकालना होती है, तो मैंने एक पार्ट ही बस आपको निकालना के बताया है, दूसरा पार्ट आप खुद निकालेंगे, है ना, और प्रेक्टिस करेंगे, जो भी आपकी बुख, आप रिफर करतो हो, उस बुख से आप प्रेक्टिस करें, है न, और इतने ही आपको formula याद क होता है, ठीक है, बाकी extra formula बैसी बहुत सारी formula है, और extra burden अपन को नहीं लेना है, तो आज का topic अपन यहीं समात करते हैं, अगली बात जो होगा, तो अपन और, और सारी, इसी में और question, question भी है, और question भी ले लेंगे, क्योंकि 10 A plus B का नहीं देखा है अपन ने, और 5Y4 को भी आ और जो नए formula है, उन पे भी अपन चर्चा करेंगे, चलो तो गुडियों को अभी समात करते हैं, अगला, thank you